हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए आज मैंने बनाया है चीला बेसन का। इसमें डाली हैं खूब सारी सब्जियां। तो आपको जो भी सब्ज़ी पसंद है आप वो ले सकते हैं। मैंने अदरक, लहसुन, गाजर और शिमला मिर्च लिया है। इनको चॉपर में बारीक चॉप कर लिया है। और ये मैंने ली है ग्रीन अनियन, हरी प्याज, और इनको भी हम कर लेंगे सबको मिक्स। और अगर आप प्याज भी डालना चाहें तो इसमें प्याज भी ऐड कर सकते हैं, कॉर्न, पनीर, जो भी आपको पसंद हो वो सब डाल सकते हैं इसमें। मैंने बेसन ले लिया है एक कप, इसमें डाल दिया मैंने नमक, ओरिगेनो और चिली फ्लेक्स। आपके पास चिली फ्लेक्स ना हो तो आप मिर्च भी डाल सकते हैं। ये डाल देंगे हम चाट मसाला थोड़ा सा, और अगर ओरिगेनो ना हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और अब इसको पानी डालकर थोड़ा थिक बैटर तैयार कर लें इसका, और फिर हम इसमें कर देंगे वेजिटेबल्स ऐड जो हमने कट की हैं सब। तो इसको थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आप अच्छे से मिक्स कर लें पहले, फिर इसमें वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। ये देखिए अच्छे से कर लें ताकि कोई इसमें गुठलियाँ ना रहें। इसको अच्छे से बेसन का घोल बना लें। अब इसमें हम ये सारी वेजिटेबल्स ऐड कर देंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं और लहसुन नहीं खाते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं, इसके बिना भी इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा लगता है। और आप अपनी मनपसंद बाकी की सब्जियां इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अब इसको हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स। और ये हमारा बैटर थोड़ा थिक लग रहा है, इसमें हल्का सा पानी डालकर इसको और पतला कर लेंगे। और फिर हम ले लेंगे एक नॉन स्टिक पैन। आपके पास सिंपल तवा है, आप उस पर भी बना सकते हैं, इस पर भी अच्छा बनता है। हल्का सा ऑयल या घी या बटर जो आप चाहें वो ग्रीस कर लें और उसे डालकर अच्छे से फैला दें सारे बैटर को, ऐसे धीरे धीरे। थोड़ा ही मोटा ही रहता है क्योंकि इसमें वेजिटेबल्स होती हैं। तो हम इसको ढककर एक मिनट के लिए पका लेंगे सुनहरा होने तक। साइड से हल्का सा ऑयल लगा देंगे और ये हमारा क्रिस्पी हो जाए जब ब्राउन, तब इसको हम पलट लेंगे, दूसरी तरफ से भी सेक लेंगे। आप अगर हेल्थ कॉन्शियस है, डाइटिंग कर रहे हैं, या फिर आप इसको बच्चों को भी लंच में, ब्रेकफास्ट में दे सकते हैं। तो आप इसको कभी भी खा सकते हैं जब आपका मन हो। आप इसको ब्रेकफास्ट या डिनर में रिप्लेस कर सकते हैं अपने डिनर और ब्रेकफास्ट से। बहुत ही हेल्दी है और कम घी तेल में बनता है ये, तो बहुत ही फ़ायदेमंद है। जो लोग कम ऑयली खाना पसंद करते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा है ये। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया इसका। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसे हम बाकी के बना लेंगे बैटर के चीले, और ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। आप इसको सॉस के साथ, चटनी के साथ, ग्रीन चटनी के साथ, किसी के साथ भी खाएं, चाहे दही से खाएं चाहे चाय से खाएं, बहुत ही टेस्टी बनता है। इसे घर में कोई भी खा सकते हैं, बच्चों का भी इसे टिफ़िन में दे तो बहुत बच्चे पसंद करेंगे इसको।
ये देखिए, आप चाहें तो पनीर भी ऐड कर सकते हैं बच्चों के लिए। ये देखिए, ये सारी चीज़ें जब ऐड हो जाती हैं तो बच्चे इस बहाने सब्ज़ियाँ खा लेते हैं, वरना बच्चे बहुत नखरे दिखाते हैं। इसको हम ऐसे थोड़ा थोड़ा प्रेस कर देंगे ताकि वो अच्छे से दूसरी साइड से भी हमारा सुनहरा हो जाए। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया इसका। अगर आपको कहीं से लगे थोड़ा कच्चा है तो इसको ऐसे ही टर्न करके सेक लें। तो तैयार है हमारा बेसन का चीला, हेल्दी और टेस्टी। तो फ्रेंड्स, आप लोग लंच में बच्चों को क्या देते हैं बताएँ ज़रूर। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो करें। ऐसी नई नई रेसिपी देखने के लिए बने रहिएगा मेरे साथ। Thanks for watching.